हेलो एवरीवन, मैं Pravesh Mann आपके अपने यूट्यूब चैनल OU Class पर आप सबका स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि IGNOU से हम MCOM कैसे कर सकते हैं, IGNOU MCOM के कौन-कौन सी कोर्सेज प्रोवाइड करता है और IGNOU में MCOM की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में जान लेंगे। आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप IGNOU से MCOM करना चाहते हो, क्योंकि IGNOU ने MCOM का क्राइटेरिया टोटली चेंज कर दिया है। पहले क्या होता था वो भी हम आपको बता देंगे और अब नया क्राइटेरिया क्या है वो भी हम आज की वीडियो में आपको बता देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया IGNOU MCOM के तीन प्रोग्राम ऑफर करता है। कौन कौन से? MCOM, MCOM BPCG और MCOM FT। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे MCOM के बारे में, जानेंगे MCOM के सारा क्राइटेरिया कि MCOM आप कैसे IGNOU से कर सकते हैं। ठीक है, बाकी इन दोनों को अभी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ किन लोग किन के लिए ये एप्लीकेबल होता है, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन होना। अगर आप एनी ग्रेजुएटेड कोर्स है, कोई भी आपने कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री की है तो आप MCOM कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, IGNOU में MCOM में एडमिशन ले सकते हो, बस आप पासिंग मार्क्स आपके होने चाहिए, कोई एंट्रेंस टेस्ट नहीं होता है IGNOU में, आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो, अप्लाई करो, आप एडमिशन फीस फिल करो और आपका एडमिशन हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात है नहीं। अगर आप बीकॉम MCOM BPCG करना चाहते हो तो आप ICSI का पार्ट होना चाहिए, मतलब ये क्या है, कंपनी सेक्रेटरी। ठीक है, अगर आप कंपनी सेक्रेटरी कर रहे हो तो आप कौन सा कोर्स कर सकते हो, ये वाला कर सकते हो, कौन सा, MCOM BPCG। ठीक है, अगर आप CA कर रहे हो, ठीक है, तो आप MCOM FT कर सकते हो। तो ये सिंपल बात है बेटा, ये एक स्पेशलाइज्ड कोर्स है जो कि आपका CS और CA के साथ कोलैबोरेट होकर ये कोर्सेज IGNOU कराता है। ठीक है, इसकी क्राइटेरिया क्या है वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। ठीक है, एक वीडियो टोटली हम इस पे बनाएंगे, एक वीडियो इस पे बनाएंगे। आज की वीडियो हम किस पे बना रहे हैं, MCOM पे। ठीक है, तो चलिए MCOM के बारे में हम और इन्फॉर्मेशन लेते हैं। तो MCOM की अगर हम बात करें, IGNOU से अगर आपको MCOM करना है तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। ठीक है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि MCOM का सिलेबस अब टोटली चेंज हो गया है, MCOM का क्राइटेरिया चेंज हो गया है, तो आप वीडियो को अच्छे से देख लें, समझ लें। ठीक है, किसी को कन्फ्यूजन होगी नहीं। ठीक है, अब कि जिस किसी ने भी अगर एडमिशन लिया तो वो इस नए प्रोग्राम में एडमिशन लेगा। ठीक है, और अभी एडमिशन कौन से हो रहे हैं, जुलाई 2022 सेशन के एडमिशन हो रहे हैं। जुलाई 2022 सेशन की जो भी लास्ट डेट है वो सारी हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिस्कस कर लेंगे। वीडियो डिस्क्रिप्शन जरूर पढ़ा करो, उसमें बहुत सारी चीज़ें हम लिख देते हैं। ठीक है, जो वीडियो में नहीं बता पाते वो डिस्क्रिप्शन में आपको बता देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की कि आप MCOM के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। IGNOU कहता है एनी ग्रेजुएट और इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी है, अगर आपने वहाँ से ग्रेजुएशन की है तो आप MCOM कर सकते हो। ग्रेजुएशन किसी भी चीज़ में की हो, बीए की हो, बीकॉम की हो, बीएससी की हो, कुछ भी किया हो, आप MCOM कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। पासिंग मार्क्स आपके होने चाहिए, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आप मेरिट लिस्ट से आपका एडमिशन होगा। IGNOU में आपको कोई मेरिट लिस्ट नहीं देखी जाती है और ना ही एंट्रेंस टेस्ट होता है MCOM के लिए, ठीक है। कुछ कोर्सेज के लिए होता है, वो भी हमने बताया हुआ है, ठीक है। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर विजिट करें, हम बच्चों को बहुत सारी चीज़ें टाइम टू टाइम इन्फॉर्म करते रहते हैं। और किसी भी बच्चे को अगर हमारे लिए हमारी हेल्प चाहिए तो हम IGNOU के बच्चों को पर्सनल गाइडेंस भी प्रोवाइड करते हैं, जिसकी हम फीस चार्ज करते हैं। आप हमारे व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारी फ़ीस डिटेल पता कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी बच्चे को IGNOU के किसी भी बच्चे को कोई टेंशन होगी नहीं। हम सारी चीज़ें बहुत बहुत सिंपल तरीके से आप लोगों को समझाते हैं ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए, ठीक है। तो ये आपका एलिजिबिलिटी थी। अब हम मीडियम की बात करते हैं। MCOM आपको इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में अवेलेबल हो जाएगी। आप हिंदी मीडियम से भी कर सकते हो और इंग्लिश मीडियम से भी कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। नेक्स्ट आपका ड्यूरेशन की हम बात करें, MCOM अब जो ये नया कोर्स है जिसमें आप आप एडमिशन लोगे वो अब सेमेस्टर वाइज हो गया है। क्या हो गया है? सेमेस्टर वाइज, यानी कि टोटल इसमें आपके फोर सेमेस्टर होंगे और टू इयर्स होंगे मिनिमम, ठीक है। यानी कि आपका टू ईयर प्रोग्राम है जिसमें टोटल फोर सेमेस्टर होंगे। First semester, second semester is equal to first year, third semester, fourth semester is equal to second year. आपने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ चारों सेमेस्टर क्लियर कर लिए, आपके MCOM कंप्लीट, ठीक है। अगर आप इसको कंप्लीट नहीं कर पाते हो तो आपको IGNOU मैक्सिमम एट सेमेस्टर या फोर ईयर देता है, ठीक है। यानी कि आपकी एडमिशन वैलिडिटी कब तक रहेगी? फोर इयर्स तक। आप फोर इयर्स मैक्सिमम कर सकते हो, इसके बाद आप नहीं कर पाओगे MCOM, ठीक है। आपको फिर से एडमिशन लेना पड़ेगा अगर MCOM करनी है तो, ठीक है। नेक्स्ट हम फीस की बात करते हैं। फीस अगर हम बात करें तो IGNOU की जो फीस है वो नाइन थाउजेंड पर ईयर है। कितनी है? नाइन थाउजेंड पर ईयर है, जिसमें IGNOU फर्स्ट ईयर में आपसे तीन सौ रुपये चार्ज करता है। कितने रुपये? तीन सौ रुपये चार्ज करता है। किस चीज़ के? रजिस्ट्रेशन चार्ज करता है। यानी कि आपकी फर्स्ट ईयर की फ़ीस कितनी हो जाएगी? नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट ईयर की फ़ीस हो जाएगी। सेकेंड ईयर की कितनी हो जाएगी? नाइन थाउजेंड। ऐसे ही आपकी टोटल फीस कितनी हो जाएगी? एटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, ठीक है। प्लस आपको IGNOU का जब भी आपका एग्ज़ाम होगा, जितने भी आपके सब्जेक्ट होंगे उसकी आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना होता है और उसके लिए आपको फीस भी देनी होती है। IGNOU फिलहाल दो सौ रुपये पर पेपर चार्ज करता है एग्जामिनेशन फीस, ठीक है। तो आपके एटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड तो टोटल फीस लगेगी, प्लस टू हंड्रेड पर सब्जेक्ट, जितने भी आपके सब्जेक्ट होंगे, 16 सब्जेक्ट हैं, 20 सब्जेक्ट हैं, ठीक है, जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं उन सब्जेक्ट की आपको फीस देनी होगी। यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपके टोटल 4 सब्जेक्ट हैं, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपकी 800 रुपये फीस होगी। ऐसे ही सेकंड, थर्ड, फोर्थ सेमेस्टर में आपकी जितने भी सब्जेक्ट होंगे पर सेमेस्टर आपके 200 रुपये फीस लगेगी। आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा तभी आप एग्जाम दे सकते हो, अदरवाइज एग्जाम नहीं दे पाओगे, ठीक है। अगर हम बात करें एडमिशन की कि आपको एडमिशन कैसे लेना है, तो एडमिशन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा IGNOU की वेबसाइट से, IGNOU admission Samarth dot E D U dot in, ठीक है। ये वेबसाइट है IGNOU admission dot Samarth dot E D U dot in, ठीक है। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके अपना एडमिशन ले सकते हो। एडमिशन में कोई भी दिक्कत हो, किसी प्रकार की हेल्प चाहिए, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसकी हम फीस चार्ज करते हैं, ठीक है। एग्जिट ऑप्शन आपका ये जो सोर्स है, जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ ये IGNOU के प्रोस्पेक्टस से दे रहा हूँ, अपनी तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन मैं आपको नहीं दे रहा हूँ। जो IGNOU की वेबसाइट पे लिखी हुई है, IGNOU के प्रोस्पेक्टस में लिखा है, वही इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। और ये लेटेस्ट प्रोस्पेक्टस की इन्फॉर्मेशन है जुलाई 2022, जो एडमिशन अभी चल रहे हैं, ठीक है। अगर हम एग्जिट ऑप्शन की बात करें, एग्जिट ऑप्शन मतलब कि आप फर्स्ट ईयर के बाद आप अपनी MCOM छोड़ सकते हो, तो आपको डिग्री मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। एग्जिट ऑप्शन मतलब कि आप अगर अपनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट डालोगे, ठीक है, किस पर बेस्ड है, स्पेसिफिक रिक्वेस्ट ओनली। अगर हम पहले जो MCOM ऑफर किया जाता उसकी बात करें तो उसमें क्या होता था, IGNOU एक प्रोग्राम ऑफर और करता है, डिप्लोमा प्रोग्राम, कौन सा, PGDIBO, यानी कि post graduate diploma in international business organisation, ये प्रोग्राम ऑफर करता था, ठीक है। तो जो इसके आपका कोर्स था, ये आपके सब्जेक्ट थे, वो MCOM फर्स्ट ईयर के बिल्कुल सेम सब्जेक्ट थे जो पहले आपके MCOM ऑफर की जाती थी, ठीक है। उसके ये फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट बिल्कुल सेम थे और PGDIBO के भी सेम थे। तो दोनों अगर आप फर्स्ट ईयर में कंप्लीट करते थे और सेकेंड ईयर नहीं देते थे या फेल हो जाते थे तो आपको फर्स्ट ईयर का डिग्री ऑटोमेटिकली मिल जाती थी पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा की, ठीक है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। आपने, आपको अगर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा की डिग्री चाहिए तो आपको स्पेसिफिक रिक्वेस्ट डालनी पड़ेगी IGNOU के पास, ठीक है। IGNOU के रीजन, अपने रीजनल सेंटर पे जाना पड़ेगा, उन्हें बताना पड़ेगा कि हम सिर्फ फर्स्ट ईयर के हमने पेपर दिए, हम सेकंड ईयर के पेपर नहीं देना चाहते, तो आप हमें डिप्लोमा प्रोग्राम का सर्टिफिकेट दे दो। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि अब आपके जो कोर्सेज हैं उनके सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंस हो गए हैं, बिल्कुल अलग हो गए हैं। तो IGNOU ने आपको ये एक अलग से डिप्लोमा प्रोग्राम ऑफर किया है, कौन सा, PGDBS, यानी कि post graduate diploma in business studies. ये आपको मिल जाएगा अगर आप New MCOM के फर्स्ट ईयर को क्लियर करते हो और अपनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट डालते हो तो आपको ये डिप्लोमा सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये PGDIBO है, जो ये पहले क्या होता था, अगर आप PGDIBO में एडमिशन लेते हो तो MCom सेकेंड ईयर में आपको लेटरल एंट्री मिल जाती थी, ठीक है। लेकिन अब ऐसा होगा, लेकिन तब उस केस में आपको उन्हीं कोर्सेज में, उन्हीं सब्जेक्ट्स में रिलैक्सेशन मिलेगी जो आपके MCom न्यू वाली और PGDIBO में कॉमन होंगे, ठीक है। तो उन्हीं सब्जेक्ट्स में आपको क्या होगा, छूट मिलेगी, बाकी सारे सब्जेक्ट आपको देने होंगे। और ये प्रोग्राम अभी स्टैंड स्टैंड अलोन चल रहा है, यानी कि आप डिप्लोमा प्रोग्राम में रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपको MCom करनी है तो MCom के लिए आप MCom में ही रजिस्ट्रेशन करो अब, ठीक है, क्लियर बात है। अगर हम बात करें एग्जामिनेशन की, असाइनमेंट की और री रजिस्ट्रेशन की, ठीक है, तो एग्जामिनेशन से रिलेटेड हम जितनी बार भी एग्जाम होते हैं वीडियो डालते रहते हैं, आप वो हमारी वीडियो ज़रूर देखें, हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर फॉलो करें, आपको सारी इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, ठीक है। मैं आपको अभी सिंपली, बहुत सिंपल लैंग्वेज में फटाफट बता देता हूँ। IGNOU में आपके दो साइकिल होती है, जुलाई और जनवरी। जुलाई और जनवरी दोनों की मैंने वीडियो बनाई है, आप उस वीडियो को जरूर देखें। जुलाई सेशन के एग्जाम जून में होते हैं और दिसंबर जनवरी सेशन के एग्जाम दिसंबर में होते हैं, जो एनुअल मोड वाले होते हैं। सेमेस्टर वाले होंगे तो सिंपल सी बात है, सिक्स मंथ में एडमिशन हो, एग्जाम हो जाएंगे जुलाई सेशन के दिसंबर में और जनवरी सेशन के जून में, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आपके एग्जाम सेमेस्टर वाइज हो रहे हैं MCom के अभी, ठीक है। अगर हम असाइनमेंट की बात करें तो असाइनमेंट आप मार्च और सितंबर में जमा करा सकते हो, वही जुलाई और जनवरी सेशन के होते हैं ये, ठीक है। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो वो असाइनमेंट के रिगार्डिंग मैंने फुल फ्लेज एक वीडियो बनाई, उस वीडियो को जरूर देखें, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। कुछ भी दिक्कत हो तो आप कमेंट कर सकते हो या हमसे पर्सनल गाइडेंस भी ले सकते हो। ऐसे ही अगर आप रजिस्ट्रेशन की बात करोगे तो मार्च और सितंबर में होगा ये भी, ये आपका ईयर वाइज होगा, यानी कि फर्स्ट ईयर में आप एडमिशन ले रहे हो, उसके बाद आपको सेकंड ईयर में एडमिशन लेना है, यहाँ पर आपका सेमेस्टर वाइज एडमिशन नहीं होगा, ठीक है, ये बात क्लियर है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सब्जेक्ट्स की, जो IGNOU में अभी नए सब्जेक्ट्स आए हैं MCom में, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें फर्स्ट सेमेस्टर की, तो फर्स्ट सेमेस्टर में आपके ये फोर सब्जेक्ट्स हैं, M C O zero one, M C O zero four, M C O five और M C O zero two one, ठीक है। ये आपके चार सब्जेक्ट फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, ठीक है। और ऐसे ही आपके सेकेंड ईयर में ये सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, जैसे कि आप स्क्रीन पे भी देख रहे हो, ये आपके सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट हैं, यानी कि फर्स्ट ईयर में आपके टोटल एट सब्जेक्ट्स हो गए, ठीक है। आप इनके एग्जाम सेमेस्टर वाइज दे सकते हो, यानी कि अगर आप अभी जुलाई 2022 सेशन में अगर आपने एडमिशन लिया है तो आपके एग्ज़ाम कब होंगे, जून 2022 में, किसके, फर्स्ट सेमेस्टर के, ठीक है। तो ध्यान रहे, अगर आपको आपने अभी एग्ज़ाम फॉर्म नहीं फिल किया था तो आप अपना फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम सेकंड सेमेस्टर के साथ भी दे सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। ऐसे ही आपके सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम कब होंगे? दिसंबर 2022 में। ये उन बच्चों के लिए जो जुलाई वाले हैं। ऐसे ही फिर जैन सेशन आएगा, फिर उनके सिक्स सिक्स मंथ के गैप में एग्ज़ाम हो जाएंगे, ठीक है। कोई टेंशन वाली, कोई घबराने वाली बात नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कोई प्रॉब्लम है आप हमारे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर विजिट करें। उसके बाद ये आपका थर्ड सेमेस्टर हो गया। थर्ड सेमेस्टर में भी आपके चार सब्जेक्ट हैं, ठीक है। उसके बाद आपका फोर्थ सेमेस्टर है। फोर्थ सेमेस्टर में आपके दो सब्जेक्ट हैं और एक आपका ये प्रोजेक्ट है, ठीक है। पहले MCOM में प्रोजेक्ट नहीं होता था, अब IGNOU MCOM में प्रोजेक्ट भी ले रही है, ठीक है। तो आपको फोर्थ सेमेस्टर में प्रोजेक्ट देना पड़ेगा, ठीक है। ये आपकी टोटल इन्फॉर्मेशन थी, ये आपके MCOM के रिगार्डिंग मैंने आपको सारी चीज़ें बड़ी अच्छे से बता दिया है। इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, इसकी ड्यूरेशन क्या है, मीडियम क्या है, सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर विजिट करें, हमारे वीडियोस पे कमेंट करें, ठीक है। हम सबको रिप्लाई करते हैं, थोड़ा टाइम लगता है रिप्लाई देने में, लेकिन आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और आपको इंस्टेंट हेल्प चाहिए तो आप हमसे हमारे व्हाट्सएप व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, जिसकी हम फीस चार्ज करेंगे अगर आप हमसे पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं तो, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको हमारी सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे।